नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में B T S C A N M counselling list को लेकर क्या ऑफिशियली जानकारियां हैं, आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया कब से शुरू होने जा रही है, इन सारी बातों पर चर्चा करेंगे। जैसे कि जितने भी कैंडिडेट हैं B T S C A N M को, सबको अपनी काउंसलिंग का इंतज़ार है कि काउंसलिंग date कब से होने जा रही है, क्योंकि काउंसलिंग list में सब अपना नाम देखना चाहते हैं, क्योंकि अभी किसी को पता नहीं चला है कि किन कैंडिडेटों को बुलाया जाएगा। और जो ऑब्जेक्शन लिंक वाला दिए थे तो वो सिर्फ ऑब्जेक्शन के लिए दिया गया था, आप स्क्रूटनी करने के लिए, तो उससे जस्टिफाई नहीं होता है कि किनको काउंसलिंग में बुलाया जाएगा या किनको नहीं बुलाया जाएगा। तो हम इस वीडियो में आपको काउंसलिंग list को लेकर चर्चा करेंगे क्या अपडेट है। तो हम लोग बी टी एस सी से ऑफिशियली जानते हैं कि क्या कुछ आपके काउंसलिंग को लेकर अपडेट दिया गया है। जैसे कि यदि हम बात करें आप लोगों की काउंसलिंग date को, तो काउंसलिंग date आपके अभी डिफाइंड नहीं किया गया, लेकिन आपकी जो काउंसलिंग list है वो इस सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा। जैसे बी टी एस सी की तरफ से ऑफिशियली पता चल रहा है कि आप लोगों की जो काउंसलिंग list है वो इसी सप्ताह में आ जाएंगे। जैसे अप्रैल के जो फर्स्ट वीक है तो आपको फर्स्ट वीक में ही आपका काउंसलिंग list देखने को मिल जाएंगे। तो काउंसलिंग list में जितने कैंडिडेटों को बुलाया जाएगा उसमें तिथि भी लिखा रहेगा कि किस date को आपको आने हैं और सारा प्रोसीजर उसमें लिखा रहेगा। और जैसे उसमें और आपके मोबाइल पर भी मैसेज आएंगे और और लिस्ट जारी करने से पहले मोबाइल पर मैसेज आ जाएंगे। तो इस सप्ताह आप लोगों को इंतज़ार करने होंगे, इसी सप्ताह में आप लोगों को काउंसलिंग list आएगा। जैसे कि आज दो अप्रैल हो ही गया, तो इसके जस्ट बाद अब आप लोगों को कभी भी बी टी एस सी की तरफ से काउंसलिंग list देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि काउंसलिंग को लेकर जो सेटअप है वो तैयार है। जैसे ज्ञान भवन में सारी प्रक्रिया को लेकर तैयारियां हो चुकी है, तो ऐसे में देरी नहीं करेंगे आयोग, क्योंकि पहली जो काउंसलिंग होनी है वो आप लोगों का ही होना है। तो आप लोगों की होंगे तो पहले काउंसलिंग list जारी करना आयोग फर्स्ट ऑफ ऑल प्रायोरिटी देंगे, तो बहुत जल्द आप लोगों को काउंसलिंग list देखने को मिलेंगे। और जैसे मैसेजेज आना शुरू होंगे आप लोग भी बी टी एस सी का ऑफिशियली वेबसाइट पर विजिट करते रहिए। वैसे जैसे ही आएंगे तो हम आपको निश्चित ही बताएंगे काउंसलिंग list आने पर। तो आप कभी भी किसी दिन भी जारी कर सकता है, तो आप लोगों के इस सप्ताह में कभी भी आप लोगों को काउंसलिंग list देखने को मिल सकता है। तो आप लोगों को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। निश्चित रूप से ये आप लोगों की जो काउंसलिंग है वो इसी महीना में होने वाले हैं और काउंसलिंग हो जाएंगे तो आप लोग भी थोड़ा सा रिलैक्स फील करिएगा, क्योंकि सबके मन में है कि किसका सिलेक्शन होंगे किसका सिलेक्शन नहीं होंगे। तो काउंसलिंग list आने पर सारा कुछ पता चल जाएगा कि, कि फाइनली कितने अभ्यर्थियों को हुआ है इसमें। तो I think यदि आपका और भी कोई कंफ्यूजन रह गया और डॉक्यूमेंट्स को लेकर या और भी कुछ को लेकर तो आप कमेंट सेशन में लिख सकते हैं। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप लोग B T S C की वेबसाइट पर विजिट करते रहिए, आप लोगों को कभी भी देखने को मिल सकते हैं। और वैसे आने पर हम आपको ज़रूर बताएंगे। Thank you.